जय हिंद दोस्तों, आज के इस video में हम time and work part fifth के क्वेश्चन solve करेंगे। इससे पहले मैंने चार पार्ट्स में time and work के और क्वेश्चन समझाए हैं, सिखाए हैं। आप ये वीडियो देखने से पहले उन वीडियो को देखेंगे तो ये वीडियो आपको पूरी तरह समझ में आएगा। तो देखो मैं शुरू करता हूँ ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। और जो पिछले वाले चार पार्ट हैं उनमें कम से कम छः या सात टाइप के क्वेश्चन मैंने solve करवाए हैं, तो अगर आप उन्हें देख लोगे तो आपका जो लेवल है वो और अच्छा हो जाएगा। तो देखो मैं यहाँ से शुरू करता हूँ कि ए एक कार्य को 21 दिन में पूरा कर लेता है। आपके दिमाग में ये तुरंत आ जाना चाहिए कि ए एक कार्य को 21 दिन में पूरा कर लेता है, तो यानी यहाँ से हमें इसकी पहले एफिशिएंसी निकालेंगे। वो कैसे निकालेंगे वो मैं आगे बढ़ाता हूँ। बी उसी कार्य को 28 दिन में कर लेता है, यानी कार्य एक ही है, कार्य को कॉमन रखना है। देखो ए को कितने दिन लग रहे हैं 21, बी को कितने दिन लग रहे हैं 28। अब मुझे क्या करना है, इन दोनों का एलसीएम लेना है, तो वो होता है 84। आपको एलसीएम लेना आता होगा, मैं ये मानकर चलता हूँ। मैंने अब ये देखो यहाँ से एक चीज और देखो, देखो ए कार्य एक ए एक कार्य को 21 दिन में करता है तथा बी उसी उसी कार्य को, यानी ए के लिए भी वही कार्य है और बी के लिए भी वही कार्य है, तो यानी ये टोटल कार्य हो गया चौरासी यूनिट, टोटल वर्क हो गया 84 यूनिट। अब देखो मैंने आपको पहले वीडियो में बता रखा है कि हमारे पास जब टोटल कार्य है और उस कार्य करने में समय लग रहा है वो दिया है, तो हम आसानी से एफिशिएंसी निकाल सकते हैं। तो देखो ए की एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, एफिशिएंसी होती है, मैं फिर से बता देता हूँ, एफिशिएंसी होती है टोटल वर्क बटे टोटल टाइम। तो टोटल वर्क कितना है हमारे पास, चौरासी यूनिट, 84 यूनिट, और टाइम कितना लग रहा है उसे 21 दिन, तो 21 का चौरासी में भाग देंगे तो 4, यानी इसकी एफिशिएंसी आई 4 यूनिट पर डे। अब 28 से करेंगे तो 28 का भाग इसमें देंगे तो 3 यूनिट पर डे। अब ये क्या कह रहा है देखो, यह दोनों मिलकर 7 दिन तक काम करते हैं, दोनों मिलकर कितने दिन तक काम करते हैं, 7 दिन तक। तो देखो टोटल कितना काम हो जाएगा, काम किसके बराबर होता है, देखो यहाँ से टोटल काम किसके बराबर होता है, टोटल वर्क बराबर होता है एफिशिएंसी इनटू टोटल टाइम। तो टोटल वर्क दोनों दोनों कितने दिन काम कर रहे हैं, 7 दिन, और दोनों की एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, 3 इसकी है 4 उसकी है 7, तो कितना काम कर देंगे वो 49 यूनिट, कितना काम कर देंगे वो 49 यूनिट। तो ये क्या कह रहा है, तो कुल कार्य का कितना हिस्सा बच जाता है, तो उन्होंने 84 यूनिट टोटल कार्य था, 49 यूनिट खत्म कर दिया, तो कितने बचे, 14 में से 9 गए 5 और 7 में से 4 गए 3, यानी 35 यूनिट बचा। कितने का 35 यूनिट बचा, चौरासी का 35 यूनिट।
ये ऐसे लिखना है, टोटल कार्य का हिस्सा कितना हिस्सा बच जाता है, यानी टोटल कार्य हमारे पास चौरासी यूनिट था, उसका पैंतीस यूनिट बच गया, तो ये हो गया। अब इसे सात से काट दो, सात पंजे पैंतीस, सात एकन सात, सात दूनी चौदह, यानी पाँच बटे बारह, यानी हमारे पास कितना हिस्सा बच गया, पाँच बटे बारह हिस्सा बच गया, यानी डी इसका क्या है। तो इस सवाल में कुछ नहीं था, जो पहले मैंने सवाल बताया यहाँ तक तो सेम है, सेम है यहाँ तक। फिर यहाँ के बाद सीखने वाली बात थी कि वो कितना हिस्सा बच गया, यानी टोटल हमारे पास चौरासी है, उसमें से पैंतीस बच गए, तो पैंतीस बटे चौरासी लिख लेंगे और इसे सॉल्व कर लेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि ये सवाल आपको पूरी तरह समझ में आया होगा। अब देखो इससे बेहतरीन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये कह रहा है ए व बी मिलकर दस दिन में एक काम करते हैं, यानी ए और बी दोनों साथ मिलकर कोई काम करें तो वो दस दिन में कर लेते हैं। बी व सी मिलके पंद्रह दिन में, बी प्लस सी मिलके करेंगे तो पंद्रह दिन ले रहे हैं, बढ़िया। और सी और ए, सी और ए अगर मिल जाएँगे तो कितने दिन ले रहे हैं, बीस दिन। तो वे आठ दिनों तक साथ काम करते हैं, तो सी अकेला शेष कार्य को कितने दिनों में पूरा कर लेगा। भाई ये शेष कार्य बोल रहा है और हमें तो कार्य दिया ही नहीं, तो सबसे पहले यही ज्ञात करना है हमें कार्य कितना है टोटल। और कार्य कैसे निकालते हैं कि जितना समय दिया ना हो उसका एलसीएम ही हम टोटल कार्य मान लेते हैं, तो इसका एलसीएम होगा साठ। तो हमारे पास ये मान के चलो टोटल कार्य कितना है, टोटल वर्क कितना है, साठ यूनिट। अब हमें यहाँ तक तो सीखे, अब यहाँ से हमें जरूरत पड़ेगी इफिशियंसी की। तो देखो ए और बी दोनों की मिला के इफिशियंसी क्या होगी, छह। बी और सी दोनों की मिला के इफिशियंसी क्या होगी, चार। हो कैसे रही है, इसमें इनसे भाग दे रहे हैं, और सी और इसकी हो जाएगी तीन। अब एक बात बताओ, ए प्लस बी ये वाला, इसकी इफिशियंसी ये वाला, बी प्लस सी ये वाला, सी प्लस ए, देखो इसकी इफिशियंसी कितनी है, छः, इसकी इफिशियंसी कितनी है देखो चार, और इसकी इफिशियंसी कितनी है देखो तीन, कितनी हो गई तेरह। यहाँ से एक है एक है, ये ये दो है, मैं अंदर लिख लेता हूँ, दो ही बी बन जाएंगी, मैंने बाहर लिख ली, दो ही सी बन जाएंगी। तो A plus B plus C इनकी इफिशियंसी हो गई तेरह बटे दो यानी छः पॉइंट पाँच। कितनी हो गई, तेरह बटे दो यानी छः पॉइंट पाँच। तीनों की इफिशियंसी मिला के छः पॉइंट पाँच यूनिट पर डे है। अब वो क्या कह रहा है कि तीन वे आठ दिनों तक सात काम करते हैं और टोटल काम हमारे पास कितना है, साठ यूनिट। कितने यूनिट है, साठ यूनिट। तो देखो कितना काम कर लेंगे वो आठ दिन में। देखो तीनों की इफिशियंसी तो ये है, सिक्स पॉइंट फाइव और आठ दिन काम कर ले तो गुणा कर लेंगे तो टोटल वर्क आ जाएगा। मुझे यहाँ गुणा करने में गलती हो गई, देखो। आठ का गुणा आठ पंजे चालीस और आठ छक्के अड़तालीस और चार बावन होते हैं। सॉरी इसके लिए ये गुणा करने में मिस्टेक हुई है। तो बावन टोटल काम कितना था? साठ यूनिट। और बावन यूनिट काम कर दिया तो कितना बचा? आठ यूनिट। और सी को कितना लग रहा है? पॉइंट फाइव इसकी क्या है? सी की इफिशियंसी। तो इससे इसे काट देंगे तो ज़ीरो यहाँ बढ़ जाएगा और इससे ये कट जाएँगे सोलह बार। तो इसे कितने दिन लगेंगे? सिक्सटीन डेज़। कितने दिन लगेंगे? सिक्सटीन डेज़। तो मुझे उम्मीद है कि ये सवाल पूरी तरह आपके समझ में आया होगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। जय हिंद।